क्या अब brijbhushan sharan singh के साथ anurag thakur की गिरफ्तारी होगी? क्योंकि सबसे बड़ा हाथ उनका ही माना जा रहा है। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। brijbhushan sharan singh पर यौन शोषण के आरोप लगे हैं, जिनके खिलाफ यहां पर महिला पहलवान खिलाड़ी धरने पर बैठी हुई हैं और लगातार इंसाफ की मांग को लेकर अपनी आवाज बुलंद करती हुई नजर आ रही हैं। उन्होंने उम्मीद जगाई थी कि यहाँ पर खेल मंत्रालय उनके समर्थन में कुछ ना कुछ करता हुआ नजर आएगा, लेकिन इसके उल्टा ही देखने को मिलता है। anurag thakur खुद महिला पहलवान खिलाड़ियों पर आरोप दाग देते हैं। वो साफ तौर पर ये कहते हुए नजर आते हैं कि हमने कमेटी बनाई थी, कमेटी के जरिए हमने उन लोगों को शामिल किया था जो यहाँ पर पहलवानों ने कहा था। यहाँ पर बबीता फोगाट को शामिल किया गया था, लेकिन बाद में जो सड़कों पर जंतर मंतर पर जो धरना प्रदर्शन कर रही हैं, उनका नेतृत्व करने वाली विनेश फोगाट ने साफ तौर पर कहा कि यहाँ पर जो कमेटी बनाई गई थी वो मात्र सिर्फ एक दिखावा था। यहाँ पर उनके हक के लिए, उनके इंसाफ के लिए, उन्हें न्याय दिलाने के लिए कोई भी यहाँ पर ऐसा कदम नहीं उठाया गया था। जबरन यहाँ पर बबीता फोगाट से साइन भी करवाए गए थे और यहाँ पर इस कमेटी के जरिए ये दावा किया गया था कि brijbhushan sharan singh के खिलाफ जांच होगी, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज होगी। तमाम आश्वासन यहाँ पर महिला पहलवान खिलाड़ियों को इस कमेटी द्वारा anurag thakur ने दिया था, लेकिन इससे उलट ही देखने को मिलता है, जिसके बाद यहाँ पर बृजभूषण पर जो आरोप लग रहे हैं, यहाँ पर जो शिकायतकर्ता अपना बयान दर्ज करवाती है, उनसे साबित हो जाता है कि बृजभूषण की गिरफ्तारी अब जल्द होने वाली है। लेकिन जो उनका समर्थन कर रहे हैं यहाँ पर anurag thakur, जो खेल मंत्री हैं, जहाँ पर पहलवानों को लेकर उन्हें, अ, बड़ी कदम उठाना चाहिए था, यहाँ पर उनकी सुरक्षा को लेकर कुछ नियम बनाने चाहिए थे, वही anurag thakur तमाम और मुद्दों को लेकर विपक्ष पर हमलावर रहते हैं, लेकिन महिलाओं के समर्थन में उनके हक के लिए कोई कदम उठाते हुए नजर नहीं आते हैं। जिसके बाद यहाँ पर anurag thakur की भी पोल खुलती है, बृजभूषण की तो खुल ही रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि आखिरकार चुप्पी क्यों साध रखी है, अपने सांसद के खिलाफ वो एक्शन लेते हुए क्यों नजर नहीं आ रहे। अब ऐसे में बात साफ होती हुई नजर आ रही है कि क्या यहाँ पर जो सुप्रीम कोर्ट का महिला पहलवान खिलाड़ी जो रुख करते हुए नजर आ रहे हैं, उसमें anurag thakur के खिलाफ भी वो कदम उठाएंगे? क्या बृजभूषण के साथ anurag thakur की गिरफ्तारी भी होगी? क्या है आपकी राय, कमेंट बॉक्स में जरूर दें। धन्यवाद।